कहते भाई आप, आपको मोदी को तीसरी बार टिकट मिली है तो क्या रणनीति रहेगी और क्या कहना चाहते हो आप?
पहले तो आपके माध्यम से मैं हाईकमान का आभार व्यक्त करता हूँ कि जिन्होंने मेरे पे विश्वास रखा है। और यहाँ पे जो चुनाव होने जा रहा है काफ़ी रसप्रद होगा क्योंकि लोगों में काफ़ी मायूसी है और यहाँ पे आपने देखा होगा कि डेवलपमेंट के नाम पे लोगों का घर तोड़ा जा रहा है। छोटे छोटे लोगों को, फार्मर्स को यहाँ परेशान किया जा रहा है और बेरोजगारी, युवा हमारे बेरोजगार हो गए हैं। कांग्रेस पार्टी की देन थी कि सी और डी ग्रुप में डोमिसाइल हमने यहाँ पे डोमिसाइल लाए थे और वो डोमिसाइल इन्होंने ख़त्म कर दिया। सी और डी ग्रुप की अगर मैं बात करूँ तो LDC, UDC, police, police constable ये सब में तय किया था भारत सरकार ने सिर्फ और सिर्फ दमन और दीव के लोगों को ही भर्ती किया जाएगा, पर भारतीय जनता पार्टी ने इसको खत्म कर दिया और ओपन इंटरव्यू कर दिया। आज पुलिस कांस्टेबल अगर दमन दीव में भर्ती होता है तो पंजाब से आ रहा है, हरियाणा से आ रहा है, केरला से आ रहा है, कर्नाटक से आ रहा है, गुजरात से आ रहा है, महाराष्ट्र से आ रहा है। हमारा बच्चा कहाँ जाएगा? हमारे दमन की युवा, हमारी बहनें कहाँ जाएगी? आज एलडीसी यूडीसी की बात करूं तो बाहर से आ रहे हैं। ताजुब की बात मैं अगर आपको बताऊं तो यहाँ पे जो हमारे पटा वाले हैं, जो हम अगर नीचे की बात करें तो पीएचडी किया हुआ युवान महाराष्ट्र से आ रहा है और नॉर्थ से आ रहा है, क्या पटा वाले में पीएचडी लेंगे? हमारे बच्चे कहाँ जाएंगे? इसलिए काफ़ी मुद्दा है और लोगों में काफ़ी जोश है कि कांग्रेस पार्टी भारी बहुमत से यहाँ जीत हासिल करेगी।
आपने कहा था कि प्रियंका गांधी यहाँ से इलेक्शन लड़ सकती तो क्या कहना है?
प्रियंका जी का नाम बिल्कुल चर्चा में था और प्रियंका जी को दमन दीव से लड़ाने के लिए हमने भी वेलकम किया था, पर कल जब सीईसी की मीटिंग थी वहाँ पे मैडम सोनिया जी ने कहा कि प्रियंका नहीं लड़ेगी और पूरी सीईसी टीम को वहाँ पे प्रियंका जी का नाम रखा था, पर फिर मैडम ने कहा कि दमन से सिर्फ केतन लड़ेगा, तो वो हिसाब से मुझे उन्होंने मैंडेट दिया है और फिर मैं आपके माध्यम से उनका भी आभार व्यक्त करता हूँ।